हेलो नमस्कार, जय हिंद। हम लोग बात करने वाले हैं EMRS भर्ती के संबंध में। EMRS भर्ती के संदर्भ में हम लोग बात करेंगे कि EMRS hostel warden, TGT, PGT इत्यादि जो पोस्ट हैं उनके लिए एक अंतिम मौका है। ऑफिशियल नोटिफिकेशन और ऑफिशियल जानकारी आपके लिए लेकर आया हूं, तो वीडियो को पूरा देखें और वीडियो को लाइक कर दें, शेयर भी कर दें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिलती रहे। एक चीज़ और बता दूं कि मेरी तबीयत थोड़ी सी डाउन है, तो इसलिए आवाज़ में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है मेरी, तो थोड़ा सा मैनेज करेंगे। देख लीजिए, EMRS भर्ती के संबंध में बात करेंगे, ऑफिशियल नोटिफिकेशन क्या है और अंतिम अवसर किस चीज़ का अंतिम अवसर है, क्या है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको प्रोवाइड कराएंगे, तो वीडियो में बने रहें, देखते हैं। देखिए यही है जो इम्पोर्टेंट है, जो है बीस छः दो हज़ार चौबीस से उन्नीस दस दो हज़ार तेईस, बीस छः दो हज़ार तेईस से उन्नीस छः दो हज़ार तेईस इत्यादि जो है, ये <clears throat> प्रिंसिपल पोस्ट के लिए जनरल ओबीसी के लिए दो हज़ार रुपये के fees, S C S T P H के लिए जीरो रुपये फीस, पीजीटी टीजीटी के लिए, पीजीटी टीजीटी के लिए सब क्या क्या है इसमें आप देख सकते हैं। बस मैं आपको आपकी जानकारी के लिए, आपको यादगार के आप पीछे वाला याद कर पाएँ इसके लिए मैंने इसको लगा दिया है, बाकी हमारा कोई मतलब इससे नहीं है। चार हज़ार बासठ पोस्ट टीचिंग और नॉन टीचिंग वाली ये पोस्ट है, ये हमारे टीचिंग और नॉन टीचिंग वाली पोस्ट है, चार हज़ार बासठ पोस्ट है। बाकी कुछ और पोस्ट है जो तिरसठ सौ उनतीस पोस्ट है अलग से थी, क्योंकि दो, दो फार्म के माध्यम से, दो विज्ञापन संख्या के माध्यम से भर्ती आई थी, आपको याद होगा। ये भी इसका डेट यहाँ से आप देख सकते हैं, आपको डेट अगर कंफर्म नहीं है, भूल गया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी फीस जमा किए थे, क्या किए थे, यहाँ पर देख सकते हैं। इससे आपको पता चलेगा, याद आएगा कि किस फॉर्म की बात हम कर रहे हैं। हालांकि अभी तक भूले नहीं होंगे क्योंकि ज्वाइनिंग अभी नहीं की है, ज्वाइनिंग पर आप लास्ट स्टेज पर खड़े हैं तो भूल तो नहीं सकते हैं। देखिए यहाँ पर जितने भी पोस्टेज हैं, ये पोस्टेज हैं, इन पोस्ट के लिए जितने भी नंबर ऑफ वैकेंसीज है, हम <clears throat> वैकेंसी और नंबर ऑफ पोस्टेज के बारे में बात नहीं करेंगे, उनके एलिजिबिलिटी के बारे में बात नहीं करेंगे, इसका कोई संदर्भ है नहीं बात करने का, आप खूब अच्छी तरह से जानते हैं। तो ये जो पोस्टें हैं उनके लिए नोटिफिकेशन ये है कि ये भी पोस्टें हैं जो टीजीटी के लिए, हॉस्टल वार्डन के लिए जो पोस्ट हैं, इसके संबंध में कितनी पोस्ट है और कितने नहीं है, इसके संबंध में कोई बात करने वाले नहीं हैं। हम बात करने वाले हैं सीधे सीधे कि राष्ट्रीय आदिवासी छात्र शिक्षा समिति यानी कि national education society of tribal students, इसके संदर्भ में नोटिफिकेशन की बात करने वाले हैं कि नोटिफिकेशन ये है कि with reference to the EMRS staff selection examination यानी कि ESSC 2023, the document verification अर्थात DV of the shortlisted candidates was conducted in February 2024। फरवरी 2024 में शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स का डीवी हो चुका है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो चुका है। हाउएवर फिर भी some of the candidates were absent during the first call for document verification। कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो फर्स्ट डीबी में अब्सेंट हो गए थे, जा नहीं पाए थे किसी कारणवश, जो भी उनका कारण रहा हो। And documents of some of the candidates were kept in pending status to certain clarification. तो उन चीज़ों का उन लोग जो उपस्थित नहीं हो पाए, जो बच्चे उपस्थित नहीं हुआ हो पाए हैं फर्स्ट डीबी में, उनका अभी पेंडिंग रूप में है, पेंडिंग फॉर्म में है। In view of the above the competent authority has decided to conduct documents verification of all such candidates from first April to fifteenth April. यानी कि एक अप्रैल से पंद्रह अप्रैल के बीच में कभी भी जाकर सेकेंड डीवी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सेकेंड डीवी करा सकते हैं अपना, जिनका एब्सेंट, जो एब्सेंट हुए हैं, जिनका छूट गया है। तो आपको पता है आज तेरह अप्रैल है, तो तेरह और चौदह और पंद्रह तीन दिन केवल बचा है, आज को लेकर केवल तीन दिन बचा है। तो तीन दिन के अंदर अर्थात पंद्रह अप्रैल तक, सोलह अप्रैल को जाएंगे तो इनवैलिड हो जाएगा, तो इसलिए पंद्रह अप्रैल तक अथवा पंद्रह अप्रैल तक अगर नहीं पहुंच पाते, इसके लिए हमें बताएंगे क्या करना है। तो आपका सबसे पहले काम यह है कि पंद्रह अप्रैल से पहले या पंद्रह अप्रैल तक आप अगर डीबी नहीं करा पाए हैं तो डीबी पहुंच जाएं, डीबी करा लें। आपके पास कॉल लेटर आया है, ईमेल पर आपके पास नोटिफिकेशन आया तो भी जाएं, नहीं आया तो भी जाएं, नहीं आएगा तो फिर कहाँ जाएंगे इसके बारे में भी बात करेंगे, कहाँ जाना है आपको। The roll number of candidates who are required to attend DV are as per annexure one. Annexure one बता रहे हैं, अभी दिखा रहे हैं अनेक्सर वन। अनेक्सर वन में आप जिस भी पोस्ट के लिए हैं और जहां भी डीबी आपकी होनी है वहां आप पहुंच जाएं और पंद्रह से पहले डीबी करा लें। डीबी एनेक्सर वन दिखा रहे हैं, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप पंद्रह तक भी डीबी नहीं करा पाते हैं तो आप आप उसके लिए क्या कर सकते हैं, तो आप इसके लिए एक प्रूफ ले सकते हैं कि मेडिकल बनवा सकते हैं अपना, कि आप फिजिकली स्वस्थ नहीं हैं जिससे आप जो है कि वेरिफिकेशन के लिए जा पाएँ, आप फिजिकली अनफिट हैं, तो फिजिकली अनफिट के लिए मेडिकल बनवा के रख सकते हैं और उसके बाद जब जा सकते हैं, दो दिन, चार दिन, दस दिन के बाद जाएं और वहाँ पर फिजिकली फिट अनफिट दिखाकर आप फिर से डीबी करा सकते हैं। हालांकि उसके लिए थोड़ी सी प्रक्रिया प्रोसेस थोड़ा कठिन है, अतः हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपको जाना है तो पंद्रह तक ही चले जाइए, वो सब पेचे में मत फंसिए, उसमें फंसने का कोई विशेष फायदा होने वाला नहीं। हालांकि फायदा होगा, ऐसी बात नहीं है, लेकिन क्या मतलब, कोई मतलब नहीं है। देखिए एनेक्सर वन यहाँ पर दिया गया है, एनेक्सर वन यहाँ पर दिया गया है, जो सेकेंड राउंड में डीबी के लिए आया था उन सेकेंड राउंड डीबी के लिए ये लिस्ट है। अगर सेकेंड राउंड में आपका नाम है तो भी, और अगर नाम फर्स्ट राउंड में ही आपका था लेकिन आप एब्सेंट हो गए हैं, डीबी नहीं करा पाए तो भी चले जाएं पंद्रह से पहले, और सेकेंड राउंड में आ गए, आ गए हैं तो भी, तो अगर आपका अभी नहीं हुआ, अब तक डीबी नहीं हुआ है तो पंद्रह से पहले चले जाएं। और जाना कहाँ है, यहाँ आप देख सकते हैं किस पोस्ट के लिए है, अपना रोल नंबर यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पर सामने देख पाएंगे यहाँ पर कि जाना कहाँ है। जैसे ओडिशा, इन इतने लोगों को, इन सब लोगों को टीजीटी इंग्लिश वाले जो लोग हैं इन लोगों को ओडिशा जाना होगा, भुवनेश्वर, <clears throat> भुवनेश्वर जाना होगा जो ओडिशा की राजधानी है। टीजीटी मैथ्स वालों को कर्नाटका बेंगलुरु में जाना होगा, बेंगलुरु में। इस प्रकार से ये टीजीटी सोशल साइंस वालों को विजयवाड़ा जाना होगा, आंध्र प्रदेश। ये pdf मैं प्रोवाइड कर दूंगा आपको, Teligram चैनल पर जाकर ले सकते हैं। मध्य प्रदेश इन लोगों को जाना होगा भोपाल में।
और इनको तेलंगाना हैदराबाद के लिए जाना होगा। और इसी प्रकार से पूरा pdf देख सकते हैं, पूरा pdf आपको जाना कहाँ है, किस कहाँ पे आपका डीबी होगा इसके संदर्भ में। हालांकि आपके ईमेल पर प्रोवाइड कर दिया गया होगा, फिर भी अगर नहीं हुआ है तो यहाँ से चेक कर सकते हैं आपको कहाँ जाना है। मैं pdf आपको Teligram चैनल पर दे दूंगा, डाल दूंगा Teligram चैनल पर। Teligram चैनल पर आप ज्वाइन कर लेंगे Teligram चैनल को और वहाँ से इस pdf को प्राप्त कर सकते हैं, वहाँ से देख सकते हैं। Video को शेयर कर दीजिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव Video आपको समय समय से मिलती रहे। धन्यवाद।